अगर आपका ब्रांड न्यू iPhone 15 जो आपने सेल में ख़रीदा है या फिर पहले का भी iPhone है तो और वो हीट कर रहा है बहुत ज़्यादा या फिर कोई भी iPhone आपका हीट कर रहा है तो मैं आपके लिए कुछ सोल्यूशंस यहाँ लेके आया हूँ जो कि मैं यूज़ करता हूँ अपने डे टू डे लाइफ में, क्योंकि मेरे पास 15 एंड 15 प्रो दोनों हैं और जब वो लॉन्च हुए थे ना भाई क्रेजी heating थी तो मैंने अपनी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स यूज़ करी थी। जिससे मैं उसको यूजेबल कर पा रहा था अनटिल अनलेस कोई फिक्स या फिर कुछ अपडेट ऐसा कुछ नहीं आता। पहली चीज़ तो आपको ध्यान रखनी है कि आपने लेटेस्ट सॉफ्टवेयर पे रखना है, जो लेटेस्ट iOS 18 आ चुका है, अपडेट कर सकते हैं, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। काफ़ी लोगों का ये भी डाउट था कि iOS 18 करें या नहीं करें तो मेरी रिकमेंडेशन है जो लेटेस्ट 18.0.1 आ चुका है, उस पर अपडेट कर लीजिएगा अपना फ़ोन, सबसे पहली चीज़ है। दूसरी चीज़ है, आपको अपने iPhone के अंदर एक एक सेटिंग होती है, उसको बोलते हैं बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश। तो आपने सिंपली अपने iPhone में जाना है, मैं यहाँ इस iPhone के अंदर रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देता हूँ, सेटिंग्स के अंदर चला जाता हूँ और उसके अंदर अगर आप साइड में देखेंगे मैं बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश में जा रहा हूँ, तो बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश एक ऐसी सेटिंग है जो बेसिकली बैकग्राउंड में एप्लीकेशन को रन करने पे रखती है एनेबल या ऑफ। तो इसमें आप सिर्फ उन्हीं एप्लीकेशन को एनेबल करें जिन एप्लीकेशन में आपकी मैसेजिंग आती है, उसके अलावा बाकी सब एप्लीकेशन को आप डिसेबल कर सकते हैं, क्योंकि ये बैकग्राउंड में नहीं चलेंगी, ये नहीं चलेंगी तो इससे क्या होगा, आपका फ़ोन कंफर्टेबली और बैकग्राउंड में बहुत एक्टिविटीज़ नहीं करेगा, तो Overheat भी नहीं करेगा और बैटरी भी आपकी इससे सेव होने वाली है। ये सारी टिप्स ना आपकी बैटरी को भी अच्छा बनाएंगी, क्योंकि बैटरी हेल्थ भी सेव होंगी और ओवरऑल आपका फ़ोन ठीक ठाक रहने वाला है। Overheating होती है तो बैटरी में भी बहुत इंपैक्ट आता है। सबसे पहले तो चैनल पर नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, टेलीग्राम फॉलो कर लेना क्योंकि वहाँ लूट डील्स आती है और इंस्टाग्राम पे शॉर्ट टिप्स एंड ट्रिक्स आती हैं जो कि यहाँ मैं बता नहीं सकता, ठीक है। तो हम वीडियो पर वापस जाते हैं। उसके बाद सेकंड चीज़ है, आप कभी भी अपना फ़ोन चार्ज करें तो आप अपना कवर निकाल के चार्ज करें, चाहे आपका कितना ही अच्छा ब्रांड का कवर क्यों ना हो। मेरा ये कवर की कॉस्ट थ्री थाउजेंड रुपीज़ है, उसके बावजूद भी चाहे कितना ही अच्छा हो, हीट डिसिपेट किसी भी कवर से नहीं होती हैं। वो टेढ़े मेढ़े अजीब से कवर आते हैं उन्हीं से होती है, वो काम के भी नहीं होते हैं। बट इसको मैं निकाल के ही चार्जिंग करता हूँ, अदरवाइज़ आपका फ़ोन हीट होगा और फ़ोन को चार्ज करते हुए बिल्कुल इस्तेमाल में मत रखिएगा। इसके अलावा ओरिजिनल एप्पल चार्जर यूज़ करें या फिर रिप्यूटेड ब्रांड जैसे सैमसंग का आप पीडी चार्जर यूज़ कर सकते हैं। मैं तो यही दोनों चार्जर रिकमेंड करता हूँ मोस्टली, क्योंकि मैं खुद भी ये दोनों यूज़ करता हूँ और मेरे फ़ोन में Overheating चार्जिंग से नहीं आती है। उसके बाद अगर आप वायरलेस चार्जर यूज़ करते हैं, मैगसेफ चार्जर यूज़ करते हैं, तो आप मत करें अगर आपका फ़ोन बहुत हीट कर रहा है, क्योंकि वायरलेस चार्जिंग से बहुत heating होती है। और अगर आप कर भी रहे हैं तो अगेन मैगसेफ है इसके अंदर, बट मैगसेफ चार्जर को सीधा इसके अंदर यहाँ से प्लग ना करें, आप डायरेक्टली अपने फ़ोन से प्लग करें। उससे क्या होगा, बेसिकली आपकी हीट डिसिपेशन कंफर्टेबल रहेगी अगर आप स्टिल मैगसेफ यूज़ करते हैं, और काफ़ी ईजिली यहाँ कनेक्ट हो जाता है। काफ़ी अच्छे क्वालिटी के मैगसेफ चार्जर्स आते हैं, या तो एप्पल का यूज़ करें, और मैं दूसरा जो यूज़ करता हूँ वो डेली ऑब्जेक्ट है, और एक मैंने हांगकॉन्ग से खरीदा था वो था। दोनों में ऐसा कोई इशू नहीं है। वो भी एक हांगकांग का रेप्यूटेबल ब्रांड था जो मैं यहाँ ले रखा था। डेली ऑब्जेक्ट भी आप कंसिडर कर सकते हो। और चार्जर्स के लिंक ना डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, एप्पल का और जो आपका सैमसंग का है, ताकि आप वहीं से ख़रीदें, क्योंकि काफ़ी ड्यूप्स भी है अगर आप अमेज़न में देखेंगे तो। मेरा तो फ़ायदा है एफिलिएट लिंक से, बट आपका भी डेफिनेटली यहाँ फ़ायदा हो जाएगा। इसके बाद आ, मैंने आपको ये सब चीज़ें बता दी हैं। एंड फोर्स रीस्टार्ट करना बहुत ज़रूरी है अगर आपके फ़ोन में दिक्कत आ रही है। पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस आती रहेंगी लगातार और आपका फ़ायदा कराती रहेंगी। टेलीग्राम फॉलो करना for loot deals. Force reset कैसे होगा? वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और long press on the power button, ये आप लगातार दबा के रखेंगे तो आपका फोर्स रीस्टार्ट हो जाएगा। फोर्स रीस्टार्ट होते ही आपका काम बन जाएगा और काफ़ी हद तक आपकी Overheating या फिर बैटरी ड्रेनेज का इशू है वो रेजोल्यूशन की तरफ आता चल जाएगा। बाकी यार लोग रिकमेंड करते हैं आप location services, Bluetooth, wifi off रखें मोस्टली, बट यार ये सारे फीचर बहुत इंपॉर्टेंट है डेली लाइफ के लिए। तो मुझे लगता है कि अगर ये सब भी ऑफ रखना पड़ जाए तो फिर तो यार iPhone लेने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, मतलब कोई फ़ोन ही लेने का फ़ायदा नहीं है। तो मैं आपको वो सब चीज़ें नहीं बोलने वाला हूँ, तो मैं यही बोलूँगा जो आप कर सकते हो वो आप ये सब चीज़ें कर सकते हो। ऐसी और वीडियोज़ के लिए Technik India को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.